जीवन में अच्छा समय आने से पूर्व tulsi ka paudha हमें तीन महत्वपूर्ण संकेत देता है। इन संकेतों को कभी दुर्लक्ष्य नहीं करना चाहिए। तुलसी मैया हमें आने वाले संकट के विषय में भी सूचना देती है। जब कुछ अशुभ होने वाला होता है, तब भी tulsi ka paudha संकेत देता है और अच्छा समय आने से पहले भी tulsi ka paudha विशिष्ट प्रकार के संकेत देता है। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भगवान विष्णु ने देवी वृंदा को यह वरदान दिया कि समस्त संसार में तुलसी के रूप में उनकी पूजा की जाएगी और वर्ष में एक बार तुलसी और शालिग्राम का विवाह किया जाएगा। इसीलिए दोस्तों, हिंदू धर्म के शास्त्रों में तुलसी को हरिवल्लभा कहा गया है, अर्थात तुलसी श्री हरि की अति प्रिय है। तुलसी एक प्रकार से मां लक्ष्मी का ही अंश रूप है। इसी कारण से इसका हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व है। शास्त्रों के अनुसार जिस घर में tulsi ka paudha होता है, जहां पर नित्य तुलसी की पूजा की जाती है, उस घर का विनाश कभी नहीं होता है। घर के सामने तुलसी होने से अशुभ और अमंगलकारी शक्तियां घर से दूर रहती हैं। tulsi ka paudha कोई साधारण पौधा नहीं है, यह एक अत्यंत पवित्र पौधा है जो सुख समृद्धि प्रदान करता है। इसे घर के आंगन में अथवा मुख्य द्वार के सामने लगाना चाहिए। शास्त्रों में तुलसी के पौधे को लगाने के कई महत्वपूर्ण नियम बताए गए हैं। कई लोग जाने अनजाने में tulsi ka paudha लगाते समय कई गलतियां कर बैठते हैं, जिसके उन्हें अशुभ परिणाम भोगने पड़ते हैं। tulsi ka paudha लगाते समय शास्त्रों के महत्वपूर्ण नियमों का पालन करना चाहिए, अन्यथा तुलसी मां रुष्ट हो जाती है। कई लोग तुलसी के पौधे को किसी भी पुराने पतरे के अथवा धातु के गमले में लगा देते हैं, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। तुलसी के पौधे को हमेशा ही मिट्टी के गमले में लगाना चाहिए। कई महिलाएं तुलसी के पौधे को गंदगी वाले स्थान पर लगा देती है, जिससे तुलसी मैया का अपमान होता है। इसे शास्त्रों में बहुत ही अशुभ माना जाता है। तुलसी को गंदे स्थान पर अथवा नाली के पास लगाने से घर के मुखिया पर संकट आता है। घर के सदस्यों की सेहत हमेशा खराब रहने लगती है। बच्चों को जीवन में सफलता नहीं मिलती है। इसीलिए तुलसी के पौधे को हमेशा जमीन से ऊपर और स्वच्छ स्थान पर रखना चाहिए और उसकी नित्य पूजा करनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार tulsi ka paudha हमें कई प्रकार के महत्वपूर्ण संकेत देता है। यह संकेत हमारे भविष्य से जुड़े होते हैं। tulsi ka paudha एक अत्यंत संवेदनशील पौधा है। यह वातावरण में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा को महसूस करता है। घर पर आने वाला कोई संकट अथवा विपत्ति की जानकारी भी हमें तुलसी के पौधे के द्वारा प्राप्त हो सकती है। साथ ही जीवन में कुछ अच्छा होने वाला होता है, कोई शुभ समाचार मिलने वाला होता है, धन की प्राप्ति होने वाली हो तो भी tulsi ka paudha हमें संकेत देता है। इसीलिए हमें नित्य तुलसी के पौधे का निरीक्षण करना चाहिए। ब्रह्म वैवर्त पुराण में तुलसी के महत्व का वर्णन मिलता है। श्री कृष्ण कहते हैं, जो मनुष्य तुलसी की पूजा करता है उसकी कभी दुर्गति नहीं होती है और उसे मृत्यु के उपरांत नरक की यात्रा नहीं करनी पड़ती है।
जिस घर के सामने tulsi ka paudha होता है, उस घर में कभी भूत, प्रेत तथा पिशाच प्रवेश नहीं करते हैं। इसी कारण से शास्त्रों में घर के सामने tulsi ka paudha लगाने का विधान किया गया है। तो चलिए जान लेते हैं तुलसी के पौधे के द्वारा मिलने वाले शुभ अशुभ संकेतों के बारे में। सबसे पहली बात है तुलसी के पौधे का सूखना। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार घर के सामने लगाया हुआ tulsi ka paudha कभी भी सूखना नहीं चाहिए। tulsi ka paudha सूखना बहुत ही अशुभ माना जाता है। तुलसी के पौधे को सूखने से बचाने के लिए उपाय करने चाहिए और उसे नित्य जल देते रहना चाहिए। तुलसी के पौधे की देखभाल बहुत अच्छी तरह से करनी चाहिए। तुलसी में कभी गंदा पानी नहीं डालना चाहिए। तेज धूप में भी tulsi ka paudha नहीं लगाना चाहिए। तुलसी के पास कभी गंदगी नहीं रखनी चाहिए। ऐसे कई कारणों से tulsi ka paudha सूखने लगता है। यदि तुलसी के पौधे की अच्छी तरह से देखभाल की जाए तो वह कभी नहीं सूखता है। लेकिन कई सारे प्रयास करने के बावजूद भी tulsi ka paudha अचानक ही सूखने लगता है। tulsi ka paudha मृत दिखाई देने लगता है तो यह आपके घर पर आने वाली किसी बड़ी विपदा का संकेत समझना चाहिए। किसी कारण से आपका संपूर्ण धन खर्च हो सकता है, आपको व्यापार में बड़े घाटे का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए tulsi ka paudha अचानक सूखने लगे तो सावधान हो जाना चाहिए। ऐसे में आपको उस पौधे को तुरंत निकालकर किसी नदी में प्रवाहित कर देना चाहिए और उस स्थान पर नया tulsi ka paudha लगाना चाहिए। सूखा हुआ tulsi ka paudha घर के सामने कभी नहीं रखना चाहिए। अगर आप कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहे हैं तो एक मटके में जल भरकर पौधे के पास रखें ताकि नमी बनी रहे। दूसरी बात है तुलसी के पास दूसरे पौधों का उग जाना। यदि आपके घर के तुलसी के पौधे के आसपास अन्य छोटे छोटे पौधे उगने लगते हैं तो यह शुभ संकेत है। यह संकेत है कि आपके घर में खुशियां आने वाली है। आपको अनेक मार्गों से धन की प्राप्ति होगी अथवा आपके व्यापार में वृद्धि होगी। यदि आपके घर के सामने कोई tulsi ka paudha अपने आप ही उग जाता है तो आपके घर में साक्षात मां लक्ष्मी ने प्रवेश किया है, ऐसा समझना चाहिए। जहां पर मां लक्ष्मी स्वयं चलकर आती है, वहां के पौधे अपने आप हरे भरे हो जाते हैं। तीसरा संकेत है तुलसी के हरे भरे पत्तों का अपने आप ही गिरना। अगर आपके घर में tulsi ka paudha हरा भरा होने के बावजूद भी तुलसी के हरे पत्ते अपने आप ही गिरने लग जाए तो इसे एक अशुभ संकेत समझना चाहिए। लेकिन यदि पत्ते पीले होकर गिरने लगे तो इसे प्राकृतिक समझा जाता है, किंतु हरे भरे पत्तों का गिरना अपशकुन माना जाता है। यह संकेत है कि मां लक्ष्मी आपसे नाराज है। तुलसी के हरे भरे पत्ते गिरने लगे तो समझ लेना चाहिए कि मां लक्ष्मी आपका घर छोड़कर जा रही है, जिससे घर में दुख दरिद्रता का वास होने लगता है। घर में अचानक ही अशांति और क्लेश का वातावरण निर्माण होने लगता है। अगर घर में tulsi ka paudha है तो घर में कभी भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इससे तुलसी मैया रूठ जाती है। घर का वातावरण जितना अधिक नकारात्मक होता है, तुलसी उतनी ही जल्दी सूखने लगती है। चौथा संकेत है तुलसी के पौधे के पास चींटियों का आना। अगर आपके घर के सामने लगे हुए तुलसी के पौधे के गमले में अचानक से चींटियां आने लग जाती है तो यह शुभ संकेत है।
किंतु तुलसी के पौधे पर अन्य कीड़े मकोड़े लग जाते हैं तो इसे अशुभ संकेत समझना चाहिए। तुलसी के पौधे पर मकड़ी के जाले होना धन के नाश का सूचक है, इसे तुरंत हटा देना चाहिए। तुलसी पर मकड़ी के जाले लगते हैं तो आपका धन चोरी होने की संभावना होती है। पांचवा संकेत है तुलसी के पौधे का हरा भरा होना। अगर आपका tulsi ka paudha सदा ही हरा भरा रहता है, उस पर मंजरी लगती है और पौधा बहुत ही सुंदर दिखाई देता है तो यह बड़ा शुभ संकेत है। जितना tulsi ka paudha सुंदर और हरा भरा दिखाई देगा, उतना ही आपका परिवार सुखी और समृद्ध रहेगा। घर के बाहर लगे तुलसी के पौधे को देखकर ही आप अनुमान लगा सकते हैं कि उस घर का वातावरण कैसा है। अगर घर का वातावरण पवित्र है, घर में अच्छे संस्कारों वाले लोग रहते हैं, तो उनका tulsi ka paudha सदा ही हरा भरा रहता है। तो दोस्तों, अगर आपके भी घर में tulsi ka paudha है तो उसकी अच्छी तरह से देखभाल अवश्य ही करें। तुलसी मां आपको सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य प्रदान करेंगी। अगर यह जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय मां तुलसी और जय श्री कृष्ण अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। आप सभी का धन्यवाद।